गौाही गुर्जी का खालसा गौाही गुर्जी की फते मैंगा अब भी ओडी बुक सुन रहे सारे सरुतियानू मेरे मनेंजर कारवलनों प्यार परी साच्छ्रियका खालसा राजदे उस्रिये पागतीज्जा पन्ना नंबर पचवंजा वजीर फते खान नाल मिलनी सन स्तारा सो बारा इश्वीद एक्तुबर दे महिने हुकमरान काबल शा महमूद दा परसिद वजीर फते खान बार्कजई काबल तो कूच करके बहुत सारी फोजनाल पिशावर वल आया तांकी कश्मीर दा गवरनर अता मुहमद खान जेड़ा हकूमत काबल तो कुझ आकी हो रहा सी उसनो उत्थों काड के उस दी थां अपने पाई महमद अजीम खान दे हाथ कश्मीर दी हकूमत सौंप देवे पर खाल से दी ताकत तो बिना जेड़ी इस समे वड़ी तेजी नालवाद रही सी इहे अपने इस इरादे दे पूरा करन विच एक पारी खत्रा पर तीत काबदा सी ओ पूरी तरह जान दा सी के बिना खाल सा फौज दी सहाइता दे कश्मीर नु फते करना उस दी ताकत तों बाहर है इस कार जदी सफलता लई दानने वजीर ने इस वक्त बड़ी नीती तो काम ले आ पिशावर पॉंच के इसने शेर पंजाब दी सहाइता प्रापत करन लई अपने दिवान गोदर मालनू बहु मुले तोफे देके महराजा साहिब दे दर्बार विच्छ हाजर होन लई लहौर पे जिया दिवान ने वजीर वल्लों बिने कीती के ओहु महराजा साहिब दे दर्शन दाभी लाखी है सरकार जिस थां ते जिस तरीक नू मिलन लई समा नियत करन फते खान उते पहुंच जाएगा एक अजीब स्योग है कि इना दिना विच्छी महराजा साहिब आपनी कमहिम तियार कर रहे सन तांकि वफा बेगम नाल कीते होई इकरार अनुसार शास जानू अता मुहमद खान गवर्नर कश्मीर दी कैतों छुडा के ले आओं दवान गोदर मालदी जबानी वजीर फते खान दी मांग महराजा साहिब ने अपने सला कारां दी सला नाल परवान कर ले अते वजीर नू मिलन ले जेलम दा खुला मैदान पसंद किता एक्थे मिलनी लई योग परबंद करन लई महाराजा साहिब ने अपने सरदारां विच्चों दानने ते भादर सरदार तन्ना सिंग मलवई नू नियत किता आप सने जरूरी समान ते फौज दे छेमे दिन लहो औरतों जेलम पॉँच गए एक्थे थोड़ा देना विच्च ही दोहां हुकमराना दी मिलनी लई बड़ा शानदार मंडप निवास थान अते फौज आदी दे टिकन ते खान पांदा सारा परबंद वड़ी योगता नल कार लिया जाद साब परबंद ठीक ठाक हो गया तहुन शेरे पंजाब अते वजीर फते खान नूँ खबर पे इज़ती जिस पर महाराजा साहिब सने खाल सा फौज दे उननी अक्तूबर नू जेलम आगया सी सरकार अते फते खान एक दिन पहला ही जेलम आगया सी सरकार अते फते खान सरदार तन्ना सिंग दा शहाना परबंद देख के अश्चर्ज रह गए अते महराजा साहिब ने सरदार साहिब दे काम दी बड़ी शलागा कीती मिलाप दी चाकी अगले दिन वी अक्तूबर 1812 दी दपैर नू वजीर फते खान सने अपने सलागारां दे अपने निवास थान कैंप तों शेरे पंजाब दे डेरे आया अगो महराजा साहिब वी शाही प्रोणाचारी दे नियम अनुसार वजीर नू सनमान नाल मिले दोमे हुकमरान वड़े दरबारी शामियाने हेट आपो अपनिया नियत सुनेरी कुरसियां पर जा बैठे हुन आपस विच एक दुजे तों सफर दी सुख अनद दी पुछ गिच्दे परंत मतलब दी गाल पर विचार हों लगी जिहा की असी उपर दास आये है महराजा साहिब केवल अपनी फौज नाल ही कश्मीर पर चड़ाईदियां तियारियां विचसान इस समय वजीर फते खान दी समलत फौज दी चड़ाईदी तजवीज नू काजर वलनों एक गैबी सहायता जानके अपने वलनों कुछ शर्ता वजीर नू मनवान दे परंत सर समती नाल सांजी चड़ाईदा फैसला किता गया मलूम हुंदा है कि शेरिप पंजाब इस समय मिलवी चड़ाई विच एक वड़ा लाब है समझदे सन की एट का खालसा फौज अफगानी फौज नाल राल के कूच करन नाल कश्मीर दियां ओखियां काटियां ते पहाडी र पाहिब ने इना सारियां राज सी लाबा नू मुख रखके फौज नू कश्मीर पर चड़ाईदा हुकम देदता शेरिप पंजाब ले सुगाता इस समय फते खान ने शेरिप पंजाब नाल मितरता दे सबंद नू वदेरा पका करन लेई दो बहुत वदिया कोड़े जो वड़े कीमती साजो समान नाल सजे हुए सांग दो इरानी तलवारा जिना दे कबजेयां पर सुनेरी कम हुया सी पंज तराई छूरे एक बड़ा वड़ा बुखारी शामियाना अते उसे जिना बड़ा कीमती गलीचा दस पार सुका ते दस पार ताजा मेवा फल वी खरवार बाड़ो दे पुलाई चौल महराजे दी नजर की ते शेरी पंजाब ने एक वड़े काददा हाथी सने बहुमुले समान दे सोने दे कड़ेयां दिया पंज जोडियां एक कीमती हार वजीर नू दता वजीर एड़े उच्चे काददे हाथी नू देखके बड़ा ही परसन होया इस तरह एहे इतिहासक दरबार समापत होया शेरी पंजाब दी सरदार तन्ना सिंग पर परसन ता जिहा की असी उपर लिख आए हाँ इस दरबार दा सारा परबंद सरदार तन्ना सिंग मलवई ने वड़ी योगता नाज सिरे चाड़या सी इस दर्बार दे शहाना प्रबंद नू देखके महराजा साहिब सरदार तन्ना सिंग पर इन्ने पर सन होए जिस दी कोई हद नहीं सी सरकार दी खुशी किसे पर केवल जबानी नहीं सी हुंदी सगों हजूर जिस पर परसनता प्रगट कार दे सन ता उनू सदा ले नहाल कर दे सन सो अपने सुबा अनुसार शेरे पंजाब ने इस परगट कीती खुशी बदले सरदार तन्ना सिंग नू बहुत बड़ी जगीर बख्शी सरदार तन्ना सिंग दिया होर कुर्बानिया सन 1813 दिया गर्मिया खाल सा इतिहास विच सदा उजागर रेंड गिया इस समय खाल से ने हजरो अटक दे मदान विच अफगाना पर बड़ी सफल फते पाके अफगाना नू सदा लई पंजाब विचों कार दता ते पंजाबिया नू रोज रोज दिया लुटना तो सरख्यत कार लिया सी पर इह सफलता सौखी नहीं सी प्रापत होई सरदार तरना सिंग मलवई दा नाम खास महानता रखदा है सरदार तरना सिंग दा मुढ फटड होना इस तो अगले साल खासा फौज ने कश्मीर पर चिड़ाई की थी सूबा किश्मीर दे पंजाब नाल लाग में परगने इस साल खालसा राजदे अधीन कीते गए जिना विच पिंबर ते राजोडी आदी शामल सान इस मुहिम विच सर्दार तन्ना सिंगनू खबी बाँ पर तलवार दा एक करड़ा फट लगा सी सूबा मुलतान दी फटे खालसे दा एक महान कारनामा मन्या जान्दा है इह फटे कोई मामुली सफलता नहीं सी इसनल पंजाब विच्चों विदेशी हकूमत दा आंत हो गया इह सूबा बाहर मुखी नवाब मुजफर खान दे कबजे विच सी पर वास्तव विच इस दी पिठ पर सारे अफगानस्तान दी ताकत काम काब दी सी इसलिए इस पुरानी इसलामी हकूमत दिया निहा पर खालसा राजदा उसरना खालसे दी करामाती सफलता बनी जांदी है नवाब मुजफर खान ने महराजा साहिब नाल कई वारी एहद नामे लिखे पर उना नू बहुत काटवर्तों विच ले आंदा उसनो इस गल्दा पूरा प्रोसा सी के जद भी मेरे पर खालसे वल्लों ओखी कड़ी आएगी सारा इसलामी संसार मेरी रख्याली मिदान विच आ जाएगा शेरी पंजाब इस गल्नो पूरी तरह जानदा सी के जद तक मुलतान दे अड़े नू साफ ना किता जाए पंजाब विच अमन काइम नहीं हो साकदा अते ना ही खासा राज दियां जड़ा पकियां हो साकदियां हाद महराजा साहिब ने इस दूर द्रिष्टी नू मुख राके रात दिन अपना त्यान फौज नू नवे तरीके पर त्यार करन अते वदतों वद जंगी समान दे कत्तर करन विच लोना अरंब दता सरकार ने हुण जड़ इना परबंदा नू पूरी तरह तसली बक्ष डठा ता सन 1818 दे अरंब विच 15,000 कवाइदान फौज खडग सिंग, दवान पवानी दास अते मिसर दवान चाददी सौंपनी विच मुलतान नू पूरी तरह फते करन लई पेजी इस फौज ने जान दे ही शेहर नू के रिविच राख लेया, अगो नवाब मुझफर खान वी कोई मामूली गनीम नहीं सी के ओँ चटपट अपना सूबा चाड़ दन दा इसने चाली हजार मुलखईया ते अफगानी लशकर दी मदद नाल खावसे दा टाकरा कीता खावसे ने शेहर दियां फसीलना दे कई बरजटा दते जे एह केरा कुछ दिन होर होंसले नाल जारी रखे जान दा ता मुल्तान दे फते हो जान दी आस हो साक दी सी पर्दवान पवानी दास दी गल्ती जा बेदली दे कारण जित्ती होई बाजी हत्थो जान दी रही शेरी पंजाब नुँ जद इस गालदा पता लगा ति आपने 10 हजार हुर सज़र शा फोज सरदाँ शाम सिंग अटारी ते सरदाँ तनां सिंग मलवई दी सरदारी विच मुल्तान वाल तोड़ दती इस दे नाल बाबा फूला सिंग अकाली नू सने अकाली दाल दे पंगियां दी तोप दे मुल्तान वाल तो रिया बाबा फूला सिंग ते नवी फौज दे मुल्तान पौँच दिया ही जंग दा रंग बदल गया ओही किला जिस दे सरकर्ण पर पूरे छे महिने लाग गई सन ते अजेवी इस पर कबजा करन दी कोई आस नहीं सी हो साकदी हुन कौमी शहीदा दी सतता नाल ओहो असंभव कम एक दिन विच ही संभव हो गया दो जून दे दिन खिजरी दरवाजे दे अग्गे जम जमा तोप बीडी गई इसने कोई तिन वारी अग उगली सी के दरवाजे दे लाग्यों ससील विच खपा पै गया इस पाड नो देख दे सार बाबा फुला सिंग जी अपने शहीदी दाल नाल जिना अज किला फते करन जां शहीद हो जान दा प्रण किता सी अकाल अकाल दे जकारिया नाल अकाश नो गुजान दे होए उड़ के उस पाड विच ता से अगो बहादर नवाव मुजफर खान सने अपने अठ पुत्रा ते हजारा गाजियां दे इना नुठला पान लेई पाड दे मू अगे आखलोता ते बड़ी दलेरी नाल इना नाल गैगाच जुट पया इस समय सरदार शाम सिंग, सरदार हरी सिंग नड़ुआ, सरदार तन्ना सिंग सने अपने चोनवे जवाना ते अकालियां दे नाल नाल के ले दे अंदर किता इते बिर्द सूर में नवाब ने बड़ी जान तोड के तलवार चलाई, अगों बाबा फुला सिंग ने नवाब पर एक ऐसा वार कीता, जिस नाल नवाब लड़ खडा गया, अते कोडों सरदार तन्ना सिंग ने, वड़ी ते जी नाल नवाब दे हत्थों उस दी जड़त तलवार खो लई, ते अपनी तलवार नाल एक ऐसी साटलाई, जिस नाल निडर नवाब मुझफर खान दी रू उड़ारियां ला गई, हुन नवाब साहिब दी वड़ मुली तालवी सरदार तन्ना सिंग ने ले लई, इस तरह मुलतान दे सारे सूबे पर अज खाल से दा क अबजा हो गया, इस फते दिपरंत खासा फोज लहोर पॉंची ता सरदार तन्ना सिंग ने नवाब मुझफर खान तों खोई हुई तलवार ते टाल एक वड़े दरबार विच शेरे पंजाब दी हजूरी विच पेश किती, महराजा साहिब ने इसनों उल्टा पल्टा के बड़े त्यान नाल डठा, इस दे बाद इना दोहां बहु मुलियां सुगाता नाल पांजह जार रुपए अपने वलों मिला के इह सब कुझ सरदार तन्ना सिंग नू इनाम वज्जों दे दता फिर फट्टड होना, इस दे उपरांत अगले साल कश्मीर दी फते समे सरदार तन्ना सिंग ने बड़ी बहादरी दसी ते वड़ा नामना पाड़या इस तरह सन 1821 वाली परसिद मन केरे दी जित विच आप दी कुरुबानी सदा लई खालसा इतिहास विच उजागर रहेगी आपने दरिया खान दा नामी किला फते करके खालसा राज दी वड़ी सेवा की ती इस समें हथों हथ लाड़ देयां आपनो करड़ा फाट लगा सी इस सेवा दे उपरांत शिरे पंजाब आप दी राए दी इनी कदर कर दे हुंदे सन की खालसा दरबार विच ऐसे बहुत कट सरदार सन जिना दा मुरात्बा सरदार तना सिंग दे बराबर सी सरदार तना सिंग ने सने अपने वरगे बहादर सपुत्रा सरदार बचितर सिंग ते हुकम सिंग दे जेडे सजे खबे आप दे ना सन अपनी बीरता दे ओहो जोहर दसे जिना नु देख के सब वावा कारुठे सा सूबा पिशावर नु खासा राज नाल मिला लैन नाल कवर नौने हाल सिंग ते सरदार हरी सिंग ने इस सूबे दे साब्तों करडे के ले मिचनी दी राखी सरदार बचितर सिंग दे हाथ सौंपी सी जिसनों इस सूर में ने बड़ी भादरी नाल नबाया जिस दी टांक अज तक इस इलाके विच मननी जान दी है चलाना सरदार तन्ना सिंग लग पग अठाट साल दी उमर पोक के मई सन अठारा सु तरताली विच चडाई कार गया आपने अपने जीवन दे तरताली साल खासा राज दी उसारी ते वादे लई काला कालिया आप दी अंतम अभिलाखा नुसार आप दा दा संसकार शहीद पाई तारू सिंग जी दे शहीद गंज विच कीता गया महराज़ शेर सिंग दे हुकम नाल इसे था आप दी शानदार समाध तियार किती गई जो अजे तक मजूद है बाबा साहिब सिंग जी बेदी सत्गुरु नानक देव जी दी पावन बंस विच जनम होन तों छुट बाबा साहिब सिंग जी विच ओ सारे गुण मोजूद सन जेडे किसे स्रेश्ट पुर्ख ते उच्चे पाई दे जरनेल लेई सोव दे सन आप जित्थे आत्मक जीवन विच खास प्रभुतर अख दे सन उथे नाल ही तलवार देवी ऐसे तनी सन कि उना दे नाल दा जोदा कोई ही मिलदा सी लोड पैन पर आप जद रन तत्यां विच अपनी तेग तू के तैवर दे हुंदे सन तैयों मलूम हुंदा सी के मानों तुर आकाश तों कडकदी होई बिजली वैरी दे सर तुटके पैर रही है तार्मक दिवाना विच जद आप शिरी गुरु गरन साहिब जी दी ताब्या बैठ के गुर्बानी दी कथा कारदे हुंदे सन तैयों पर ती थुंदा सी के तुर अर्शा तों अमरित वर्खा हो रही है आप जी दे पिता बाबा जीत सिंग जी मना नू मो लैन वाली कथा व्याख्या करन दे कारण ना केवल सिखा विच ही पूजे जान दे सन सगों पहाडी लाके दे राजे राणिया विच भी आप वड़े कलावान मने जान दे सन खास कर राजा जखवाल ते राणा कहलूर आप दे आज्या कार ते सिदकी शर्दालूआ विच्चों सन इना बहुत सारी जागीर बाबा जी दे लंगर नाल लवाई होई सी बाबा साहिब सिंग जी अजे युवक ही सन की आप दी उच्च करनी दी तुम सारे देश विच खिलर गई सी आप तों सब कोई पलाई ते निया दी आस रखदा सी जद कदे राजिया जा सरदारा विच कोई तनाजा चगड़ा किसे गलों पैदा हो जान दा ता आप जी उस दा ऐसा निया शील फैंसला कर देंदे कि जसना दों में तिरां पूरन संतुष्ट हो जान दिया सान मिसाल लई इकेरा राजा उमैद सिंग वालिये जसवाल अते सरदार गुर्दित सिंग रईस संतोख गड़ वचाड़े बड़ा पारी चगड़ा एक इलाके बारे खड़ा हो गया जिस विच दों में तिरां वलों सैंकड़े कीमती जानना दे वियर्थ जान दी संभावना से इक दिन इन दों मा ताक्ता वलों लशकर इकठे होके आपो अपने बन्या पर मोर्चियां पर आ बिठे होन केवल छेकर ले हुकम दी ही देर सी ते कतलाम अरांब हो पैनी सी बाबा जीनू सालस मनना इस नाज़क समें राजा उमेज सिंग ने सरदार गुर्दित सिंग नू सनेहा पजवाया कि लडाई तो छुट एक होर तरीका भी हो साकदा है जिस नाल इहे तंदा निखेड़िया जा साकदा है ओहो तरीका इहे है कि असी दोमे तरा शिरी बाबा साहिब सिंग जीनू विचोला मन के सारा मामला उना दे हाथ सौंप देए ते ओहो जो फैंसला करन दोमे परवान कर लेगे इस पले ख्याल दे मननतों सरदार गुर्दित सिंग नू की उजर हो साकदा सी दोमा ने अपने सबूता सने मामला बाबा जी हाथ सौंप देता पूरी विचार दे प्रंत बाबा जी ने ऐसा स्यानप परिया दो टुक फैसला कीता कि जिस नाल दोमे हाकदार आपो अपनी थाएं पूरन संतुष्ट हो गए अते एहे तनाजा सदा लई मोक गया इस फैसले दी खुशी विच राजा जसवाल ने पिंड उन्ना सने तलक दे अते सरदार गुर्दत सिंग ने मौजा कूल गराओं जो बड़ा उपजाओ पर गणा सी लंगर लई बाबा साहिब जी दी पेट किता हुन आप जी उन्ने जावसे सारे पंजाब विच परसिदता जियों जियों बाबा जी वदवद के नाम ते गुर्बानी दे परचार विच लीन हुन दे गए तेओं तेओं आप दा मान ते परतिष्टा देश विच खिलर दी गए आप दी राये तार्मकते राज सी मामलियां विच अटल मनी जान दी सी आप दे मुखतों शिरी गुरू गरंत साहिब जी दी कथा सुनन लई कई हजारां दी गिंती विच सरोते आप दे डेरे दे नाल रहें दे साँ इक वार राणा कहलूर सने राणिया ते एहल कारां दे शिरी बाबा जी तो पदेश प्रापत करन लई उनने आया ते कई दिना तक बड़े शर्दा परे मान नाल शिरी गुरू गरंत साहिब जी दी पावन कथा सुनन दा रहा राणा आप जीदे सिख्या परे बचना पर ऐसा मोहित होया कि ओहो गुरू का रदा पूरा शर्दालू हो गया इस तरह महराजा पटेयाडा नाबा ते होर कई रईस ते राजे अपने आप नूवड़ पागी जान के आप तों कथा सुनन दे आप दी आग्या विचे रहें दे सां शेरी पंजाब नाल मेल शेरी पंजाब ने लहोर दे फते करन दे कुझ समाबाद खालसा राजदी नी रखन लगियाँ शेरी बाबा साहिब वरगी पावन हस्ती तों असीसा ते शुब इच्छामा प्रापत करन दी तीबर इच्छा परगट कीती अते बाबा साहिब सिंग नू लहोर चरन पान लई अपने कुझ करमचारी आप दी सेवा विच उनने पे जे बाबा जी सरकार दी शर्दा देख के लहोर आ गए शेरी पंजाब ने अगों बड़े आदर ते सितकार नाल आप जी दी अगवाई कीती अते खास किले विच आप नू अपने पास नवास दता कुझ समा सरकार सने महराणिया ते शाही परवार दे बाबा जीतों शिरी गुरु गरन साहिब जी दी अमरित कथा सुन दे रहे इस दे बाद बाबा जी दी सुला नाल शिरी पंजाब नू राजगी दी पदवी देन ले तियारिया हून लगिया शिरी पंजाब नू महराजगी दा तलक लणा हून सारिया लोडिंदिया तियारिया हो जान दे बाद 13 अप्रेल सन 1801 नू बहुत बड़े शानदार दवान विच जिस दी रौनकवदान लई दूर दूर तो अनेक रईस ते सरदार आई होई सन लहौर दे किले दे दरबारे आम विच शेरे पंजाब मुगलिया बादशा दे तक्त पर बराजे इस समय बाबा साहिब सिंग जी ने उच्छा पर एहर दे नाल अरदासा सो दिया अटे अशीरवाद दे दिया सिंग साहिब नू राजगी दा पद दिया अटे मस्तक पर कुंगू दा तलक लाया इस दे नाल ही सारे दरबारियं सत श्रीकाल दे अकाश गुनजाओ जकारिया नाल इस दी परवानगी परगट कीती उन सारे दरबारिया ने महराज़ा साहिब दी सेवा विच नजराने पेश कीते अगो सरकार ने हर एक रुत्बे अनुसार खिलता ते जगीरा बक्षियां इस समें महराजा साहिब ने बाबा साहिब सेंग नू पिंड उदेवाल इलाका गुजरात विच जगीर पेटा कीती इस दिन तो बाद अग्गे नू सदा लई रुहानी बरकता तो छुट खासा राज दी उसारी दे राविच जद कोई ओकड आण बन दी ता बाबा साहिब जी उसनू हटान विच सदा तत पर रहें दे मेदान जांग बारे शेरी पंजाब बाबा जी दी रायनू वड़ी कदर दी नजर नाल देख दे हुंदे सनू वड़े वड़े संग्रामा विच सरकार सदा आपनू अपने नाल राख दे सनू खासे विच बीर रस उतेजन करन दे यतन जंगी सेवदे नाल शिरी बाबा जी खासा राज दी ब्रदी लई फोजां विच खासे दे बीर रस दे वादे लई सदा पचार कर दे रहें दे सनू कई कई हजार दे कठा नू अमरत दी दात दे के सिखी आचरन दी उच्टा नू काईम रखां दे यतन विच लगे रेंदे सनू मलेर कोटिया दी सोद इक वेरा अताउला खान नवाब मलेर कोटले ने कई सिंगा ते हिंदू आदे सामने गवबाद कीती अधे अगजे नू इसतरा करन दा कुमांड कीता इते दे सिख ते हिंदू वसनीका ने आके सारा मामला दसेया बाबा साहिब जी ने उसे दिन तरमीद दा चंडा लहरा दता अते आट सो खाल से नाल मलेरिया पर तावा बोल दता अगो मलेरिये वी पीडियों पीडी पर सिद तलवारिये मनने जांदे सान इना कई हजाब दी गिंती विच इकठे होके नवाब अताउला खान अते उस दे चमा बहादर पती जिया वजीर खान, फते खान, हिम्मत खान, ते दलेर खान दी अगवाई विच बाबा जी नो अग्गे वदन तो रोक्या हुन लगी खटा खट तलवार चलन मलेरी ये बड़ी बहादरी ना लड़े पर इस समय बाबा साहिब अपने कोडे नो डांदे हुए वेरियां दे गार जा पए अते ऐसी सिरी साहिब चलाई के वेरी दे लशकर नो कुचल के रख दता बाबा साहिब नो इस तरह रण तक्ते विच सब तो अगे देके खाल से दे बीर रासने चलका ख़दा जिस अगे मलेरी ये होर ना ठैर सके इस तरह उना बहुत जानी नुकसान उठा के मिदान खाल से दे हथ चढ़ आप कोटले जा पना लई एच्थों अता उल्ला खान ने अपने पाई अब्दुल्ला खान नो महराजा साहिब सिंग वालिये पटियाला पास पेजिया तांकि उख विचोला बढ़के बाबा साहिब जी तो उना दी जान बक्षी करवाई महराजा साहिब पत्यारा ने अपने दो सहकारी सरदार चैन सिंग ते बक्षी सैदा नो बाबा साहिब वाल पेजिया उना ने आके मलेरिया दे अपराद बदले एक पारी रकम चट्टी वज्जों उना तो वसूल करके बाबा जी नो दवाई अते अगे लिखा से दिया सारिया शर्ता मलेरिया नो मनवा के एहद नामा लिखवा दता इस दे बाद बाबा जी मलेर कोट ले तो पूरन ससलता प्रापत करके उन्ने वाल परता है राए कोटिया पर चड़ाई कुछ समय परंत राए कोट दे अफगान हुकमराना दी बाबा साहिब सिंग जी नो शकायत पूजी के राए कोटिये ने सिख परजा तो तार्मक अजादी खो के उना नो डाड़ा तांग का रख्या है हुन उना दी लाके विच शब्द कीर्तन ते चट का आधी करना एक जुर्म समझा जानदा है बाबा जी इनी दिनी अमरे सर आय होई सान अते संगता नो श्री गुरु गुरंच साहिब जी दी कथा सुना के निहाल कार रहे सान आपने दो दन अपनी कथा विच संगता नो राय कोटियां दा खाल से नाल अयोग वरतावे दा समचार दसया जिस नाल खाल से विच एना अथा जोश फैल गया कि सत हजार खाल से ने अपने सीस वार के अपने वीरा नो तार्मक हक दवान दा अपने संबने प्रण किता अते लोड तो वाद समान जंग ते बेंत माया इस कार्ज लई एक दिन विच ही कठी हो गई अगले दिन बाबा जी ने शिरी गुरु रामदास जी दी हजूरी विच अर्दासा सोध के राय कोटियां पर चड़ाई दा तौंसा वजा दता इस तरह कई हजार कौमी परवानिया आप दी अगवाई विच आपा वारन लई कूच कारदता इस समे रियासत राय कोट विच लुद्याना सने जगराओं दे तल्लक दे शामल सी बाबा जी ने थे पौँच दे ही राय कोटियां दे लशकर नो इनने गजब दे जोश नाल अग्गे तार लेया जिमें पे आनक तुफान कखां कानिया नो रोड खाड़ा है अफगाना वी बड़ी दलेरी नाल अपनी रियासत नो बचान लई दिल खोल के टाकरा कीता पर बाबा जी दे अथा जोश पर एहले नो रोकना इना दी शक्ती तों बाहर सी राए अलियास दे सालार रोशन खान ने पांज जोद दे मदान विच कुझ अपने पजे जान दे लशकर नो मुड़ इकठे करन दी हिम्मत कीती पर इत्थे वी बाबा जी इस पर ऐसे टुटके पए की जी में बफरेया होया शेर बबर अपने शिकार पर लपकदा है अते एको वार नाल सालार दी अल्ख मुकादती बाकी लशकर ने जद अपने अगणू मिदान विच तड़सदा डठा ता हजार हिम्मत करन पर वी उना दे पैर रण खेत विच ना जान सके होन जग्दर किसे नू रा लबा उद्धर नू अपनी जान बचान लई पाजनठा इस फते नाल बाबा साहिद सिंग जी दा लुद्याने अते जगराओं पर कबजा हो गया इस समे राय कोटियां तुर्त अपना एक सवार दुडाके पाई साहिब पाईला सिंग जी रईस कैथल नू जो बाबा साहिब दे सने ही सान अपने पास मंगवा लेया पाईला सिंग दे कैंड पर लुद्याना मोड राय कोटियां दे गुजारे ली उना नू मोड दता अते इस दे बदले मनसूर ते किला नौप्त सने इलाके बाबा जी नू दवा दता चलाना इस तरह बाबा जी अपना सारा जीवन खासा राज दी उन्नती ते उसारी दी सेवा विच बिता के सन 1844 दे अरंब विच इस संसार तों चलाना कार गे आप दे विचोडे नू शेरे पिजाब ने खासा राज ते कौम दा कदे पूरा नाहून वाला काटा दस्या बाबा जी दे जीवन पर एक नजर बाबा साहिब सिंग जी एक महान हस्ती सी जो अपने आप विच निराली सी आप पर मार्थ दे नाल नाल मिदाने जंग विच जवान मर्द बीर बहादर तेक उच्ची शान वाला सूर्मा सी आप दा जीवन पर उपकार दी अखुट रों विच चालदा सी आप दी जंदगी उच्ची कुर्बानी दी आशा विच स्थर सी जिस विच कांप नहीं सी डोलन नहीं सी आप विच स्यानप परी गंबीर ता उत्पन सी जो आम लोकां विच बहुत काट देखी जान दी है आपने पंजा प्यारयां तो अमरित पान कीता सी हते अपने जीवन विच हजारा गुर सिखा नूँ खंडे दा अमरित शिका के जिस तरह आप पूरण रहत बहत विच त्यार बर त्यार रहें दे सन इसे तरह अनेका नूँ सावदान कावदता मुक्दिगाल एह है कि आप दे जीवन नूँ जिस पहलू तो देखिए निरे गुण ही गुण मिलनगे बाबा साहिब सिंग जीदी संता बाबा साहिब सिंग जीदे तिन पुत्तर संग बाबा बिशन सिंग बाबा तेख सिंग ते बाबा बिकरम सिंग बाबा बिशन सिंग सापतो वड़े पुत्तर नू बाबा साहिप सिंग जी दे जीवन विच ही महराजा साहिप ने कई हजार रुपे आमदनी दी वाख जगी दे दती सी आपने अपना जीवन राज दरबार दी सेवा तो वद तार्मक पर चार कथा व्याख्या दी सेवा लई समर्पन कारदता सी बाबा बिक्रम सिंग जी अपने पाईया विच्चों साबतो निका पर गुणा करके साबतो वड़ा सी एहे अपने शक्ती मान पिता दी तरह बड़ा तेजवान हो भीतिया है शिरिप नजाब ने आपनो खासा राज दा वड़ा सला कार नियत किता होया सी आप खासा राज दी उन्नती दे कम्मा विच अपने मान योग पिता तो वी अग्गे निकल गए सान आप दा पाया सारी खासा फोज अते सरदारा विच बहुत उच्चा मन्या जान्दा सी महराजा रंजी सिंग दे सन अठारा सो उन्ताली विच पर लोक सिदारन दे उपर अते महराजा खड़क सिंग दे कवरनों नहाल सिंग दे बाद जद महराजा शेर सिंग दे महरानी चंदकौर दे विचाले डोगरियां दी खुद गर्जी दे कारन लडाई छिड पई तब बाबा बिकरम सिंग ने डठा कि दोहां ते रावलों खाल से दाही कात हो रहा है ता आप इस दुखदाई दशा नू ना सहाव सके आप चट किले विच पॉंचे ते महराणी नू समझाया कि आप नू अप सुआर्थिया ने पुलेखे विच पाँछडेया है जिस करके दोवली खाल से दाही नुकसान हो रहा है आप इसी वक्त लडाई बंद कर देवो अते आप दी शान नुसार आप नू जगीर आदी दे दवान दे असी जिम्मेवार हा इदर महराजा शेड सिंग नू भी समझा के एक कदम लडाई बंद करवाद अते महराणी दी इच्छा नू सार उसनू जगीर दवाई इस तरह होर अनेका खाल सा राज दिया अखल उलजना नू बड़ी स्यान अपना सुल जाके खाल से दी शान वदान दे रही आप बारे सतलज पार दे अंग्रेज करमचारियां दा ख्याल सी के बाबा बिक्रम सिंग अंग्रेज नू खाल सा राज दा वैरी समझ दे हन इसलई आप दी पारवाली जगीर जब्त कीती गई पर दोहां लड़ाईयां दे बाद जद हकूमत ने समूखाल से विच आप दा इन्ना वदर सूख डठा ता आप नू कई हजार रुपे दी आमदनी दी जगीर पेश कीती पर बाबा बिकरम सिंग जी एन्ने संतों खीते अनखिले सं की आप ने इस जगीर दे सविकार करनतों साफ इनकार का दता आप सन अठारा सो चौंट विच कुछ दन बमार रहके गुरपुरी पदार गई इस कराने दी दुजी शाख वी दिवाकरवत उजागर है जिस विच शिरी बाबा खेम सिंग जी वरगी महानहस्ती ने जनम लेया आप जी ने अपना सारा जीवन गुर्सिखी दे वाद्दे अते संबार विच गुजारिया आप जी उच आचरन दी जोंदी जाग दी मूरत सन आप दे जीवन विच राज अते जोग सम्मिलत दृष्ट मान सी आपने पोठो हार अते सरहदी सूबे विच गुर्सिखी दे परचार विच जीवन दा बहु मुला समा लाया खास कर लड़किया अते लड़किया दी विद्धिया ली सैंक्ड़ेया दी गिंती विच सकूल जारी करवाए गुर्मुखी दे पचार ली वड़िया काला कालिया जो आप दी सदीवी अमिट यादगार रहेगी उपरोक्त महान कम्मा दे कारण जी थे आप सिखी मंडल विच सन्माने जान दे सन उथे सरकार वल्लों वी आपनू उच्ची तो उच्ची पदवी प्रापत सी आप जी अपने पिछेक बहुत वड़ा फलेया फुलेया परवार छाड़ के सन 1904 विच साच खाड़ जावसे जिस पर जिन्ना वद मान कीता जाए उन्ना सोगदा है आप दे पिता सरदार राण सिंग ने खासा राज दी उसारी लई नरैन गड़ दी प्रसिद लड़ाई विच सनमुख हथो हथ लाड़ दियां अपने सरीर पर चार डुंगे फट खादे सन अते अपने मेंगे लहुन नाल तरतीनू रंगा वाड़ा कारदे होए उत्थे ही रन तत्ते विच अपनी कौम तों कुर्बान हो गए सां आप दे दादा सरदार राम दत्ता सिंग ने सरदार महा सिंग दे मोडे नाल मोडा जोड़के राम नगरी दी फते समें चठ्या नाल लाड़ दियां अपना सी इसे तरह आप दा पड़दादा सरदार दुल्चा सिंग जिसने इस कराणे विच साबतों पहला सिखी ते अमरत दी दाद प्रापत किती सी अपने देश ते पांथ दी सेवा विच आपा निशावर किता सी इस योग कराणे दे सूरबीर कई पुष्टा तों खासा पांथ लिषान उच्ची करनलेई अपने तनों मनों बलीदान कारदे चले आए सन जिस्ता पिता पितामा पर पितामा पीडीयों पीड़ी शहीदा दा अमरित पान कारदे रहे हों दसों उना दी संतान किस तरह उनी हो सक्दी है सरदार निदान सिंग दे पहले हाल सरदार निदान सिंग सन 1807 विच अपने भादर पिता दी शहीदी दे बाद शेरे पंजाब दी रसाला फौज विच कुमेदान नियत हुए आप दी छाती दे अंदर ऐसा निडर मान सी जिड़ा खतरे अते पैस में हनेर दा शक्ती मान हो जानदा सी इस समय जो कोई पाग हिन उस दे सामने ओंदा एहे उसनू तलवार दी तार्तों पार करके राख दिनदा हुंदा सी एहे अपने वडेवडेरियां दी तरा कौम ले आपा वारन ते अपने लहुदियां नदियां वगाणियां अपने जीवन दा मुख मंतव समझदा सी एही कारण सी के आप दा सरीर तलवारा, बलमा, गोडियां अते तीरां दियां फटा नाल छाननी वात होया प्या सी उस समय एहे आम परसिद सी के सरदार न दा आंसिंग दे सरीर पर चार उंगल थावी ऐसी नहीं हैं जित्थे फट ना लगा होगे जे पांज हथे सरदार नू रन तत्तियां विच इना लगे फटा दा वेरवा लिखिये ता इसलई एक वक्ष पुस्तक लिखनी पैंदी है इत्थे असी उना विच्चों कुझ कुझ कुदा हाल लिख दे हां पांज हथा पद के में मिले आ खाल सा राज दी उसारी लिए प्रापत कितियां सफल जित्ता विच्चों कुझ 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 ऐसीयां काम्याबियां हन जिना दी याद रेंदी दुनिया तक अमिट रहेगी इना विच्चों 1823 इसवी दी तरक्की नुशैरी दी लडाई पठाना दे कार विच लड़के फते कीती गई सी जस नाल ना केवल सारे सरहदी सुबे विच खाल से दी शान काइम हो गई सी बलकि एदे असर नाल अफगानिस्तान दियां कंदां भी हिल गईया सान इस विच खाल से दे वड़े नामी सूर बीरा ने हिस्सा लेया सी जेहा की बाबा फूला सिंग जी अकाली, सरदार हरी सिंग जी नड़वा सरदार निदान सिंग, सरदार तना सिंग मलवाई, सरदार बुद सिंग संदावालिया अते सर्दार रतन सिंग कर जाखिया आदी दे नाम सूर्ज वत सदा उजागर रेन गी इस संगराम दा सव विस्थार वेरवा मेरे लिखत बाबा फूला सिंग दे जीवन विर्टांत विच दस्या गया है इते असी उन्ना ही हाल लिख दे हाँ जिनना सरदार नदान सिंग दे जीवन दी सकटना नाल सबंद राखदा है 14 मार्च सन 1823 दिन खालसा इतिहास दा कदे ना पुलन वाला दिन है जद बाबा फुला सिंग ने गुर्मते अते अर्दासे दी महतता नो स्थर रखन लई बिना होर फौज दी सहाइता दी उडीक दे केवल अपने 1540 सूर बीरा ना पैंती सोतों वद जान बाज गाजियां पर तावा बोल दता सी अकालियां नो मुठी पर देख के गाजियां दे हौंसले बहुत बाद गे सन और हो कई पासियां तो इना पर टुट पै इह सारा नजारा महराजा साहिब आप देख रहे सन सरकार ने जद अकालियां पर गाजियां वल्लों अग वस दी डठी ता आप इह ना सहार सके अते उसे वक्त सारी खासा फोज नो गाजियां पर हल्ला बोलके अकालियां नो बचावन दा हुकम दे दता बस हुन देर की सी हुकम दे मिल दे ही पाल दे पाल विच सारी खासा फोज सने शहजादा खडक सिंग, सरदार हरी सिंग नरुआ, सरदार नदा आंसिंग आदी अपनियां पगोतियां तू के गाजियां पर जा पई इस समें सरदार नदा आंसिंग अपने रसाले नो इनी तेजी नाल अगे वदा ले गए कि एह सब तो पहला जहादिया नल गुथम गुथा हो पई अते उस इकठने जड़ा अकालिया नल हथों हथ लाड़हा सी खंडा देन विच सफल हो गए एक थे एक गोली सांसां कारदी आई अते सरदार नदांसिंग दे पटनु छोके इस दे कोड़े दे पेट विच जा लगी ते सरदार जीदा कई रन पूमिया दा साथी अते प्यारा कोड़ा देख दे देख दे ही उत्थे ही ठंडा हो गया आपने हुन पैदल ही सिरी साहिब चलानी अरंब दती इस समय जो वी सामने आया उस दा कंगा करके रख दता इस तरह सरदावन दान सिंग अपनी तेख चलानदा होया ऐसी था पहुंच गया जित्थे इस इकले नू पंज जो शिले गाजिया ने चमकदिया तलवारा विच के एग लिया गाजिया तो पंज तलवारा खोणिया इस नाजक समें आपने ऐसी द्रटा तो काम लेया ते आपनी शमशेर जनी दे उहो जोहर दसे की साबनो हरान का दता आप उना पंज जवाना दे वार अपनी ताल पर चड़पके उल्टा उना पर उच्छल के ऐसी कारी वार का दे सन जिस नाल थोड़े समें विच ही आपने अपने वैरिया नू कट वड़ के उना दिया पंजे तलवारा खो लें या इस समें संजोग नाल महरजर इंजी सिंग अपनिया फोजां दा रन तत्ते विच होंसला वदान दे होए ठीक उत्थे आ पहुंचे जित्थे बहादर नदान सिंग ने इह संगराम मचाया होया सी इह साब कुझ शेर पंजाब ने अपनी अखी डिठा हुन सरकार ने अपनी रोब पर इआवाज नाल ललकार के आख्या नदान सिंग तकडे रहो असी पौँच पए हाँ जट सरदार ने निगाप आरके अवाजवाल तक केया ता महराजा साहिब नो अपने लागे खलोता डिठा शेर पंजाब दी बक्षश इस समय सरदार नदान सिंग ने गाजियां तो खोया हुया पंजे तलवारा सरकार दी हजूरी विच पेश कीतिया तक कदरदान महराजा अपने कोड़े तो छाल मार के हेठ उत्तर पए अते भादर नदान सिंग नो कुट अपने हिक ना लालेया फिर अथा प्यार विच आख्या वाह वाह मेरे पंजह थे सूर में खाल सई शान रख दखाईया वेरियां तो खुईया इना पंजह तलवारा ना सरकार ने पंजह जार रुपे दी जगीर जिला गुर्दास पुर विच आपनो देन दा उसे वक्त हुकम दे दता महराजा रंजी सिंग दा एहे पंजह था बदन जेडा आपने निदान सिंग दी बेन जीर बहादरी देख के लुंड दर्या दे कंडे इसनो संबोधन कारदे होई चार्या सी इहे इसने अपने नाम ना मान वज्जों जोड लेया अगिनो इहे शब्द ना केवल आप ले नित दी बोल चाल विच्छी वरत्या जान लगा सगो सरकारी कागजात विच्वी आप दे नाम नाल सरदार नदा आंसिंग पंज हथा लिखे जान दा सी इस मिदान जंग विच्छ सरदार नदा आंसिंग नू चार फट लगने इस विच्छ शक नहीं कि अफगान अपनिया पुराणिया रवायता नुसार इस लडाई विच्छ बड़ी बहादरी ना लड़े सान इन अपने प्यारे वतन दे बचाओ लेई कदम कदम पर अपनिया जाना वारिया सान पर फते ते हार रब ने अपने हत रखी होई है अफगाना दिया इनिया कुर्बानिया करन पर भी फते खाल से दी होई इस संगराम विच्छ बाबा फूला सिंग जी अते होर कई नामी सरदारा ने आपा वार के अपनी कौमी शान नू उच्चा किता सी इस रणपू मी विच्च सरदार्न दा आंसिंग नू चार गैरे फट लगे सन अते आप दा प्यारा कोडा आप दिया गना विच्च गोली लगन नाल उथे ही माल गया सी एहे है आप दे पंज हथे पद दे प्रापत करन दा वेर्वा गवर्नर जनरल नू शिमले मिलना सन अठारा सो कत्ती विच शेरे पंजाब ने जड़ा चोणवे सरदारां दा मिशन लाड बैंटक गवर्नर जनरल नाल मिलके कई राज सी विचारां करन ले शमले पे जया सी सरदार न दान सिंग पंज हथा उना विच खास हस्ती सी आप दे चेरे आदी दे फट दे के गवर्नर जनरल ते उस दे मुसाहिब अश्चर्ज हो गए सान जिस जिस मेदान जन्ग विच एहे फट आपनो लगे सान उना बारे मेमा ते अंग्रेज अफसर आप तो हालात पुछ दे सान इना दे सुनन नाल उना पर खास से दा पारी रोब पेंदा सी पिशावर दी फटे समे मुड़ फटड होना खासा राज दे कारनामया नो इतिहासक दरिश्टी कौन तो विचारे हैं कसूर, अटक, मुल्तान, कश्मीर तो निशेरे दियां फते याबियां वी कोई कट अश्चर्ज कारनवालियां नहीं हान पर पिशावर नो फते करके जिड़ा 700 साल तो पंजाब नालों एक वड़े गए अंग नू मुड इस नाल जोड के खासा राज दा एक सूबा बना लेना, खासे दा एक अनोखा चम्त कासी जिना लोका नू पठाना विच रहन बहन दा समा मिलेया है ओह चंगी तरह जान दे हन की सरहदी कौमा तेक बाईलियां दे दिला विच अपने देश दी अजादी ले किन्नी तड़ फूंदी है एहे वतन पियार नो अपने जीवन नालों वी वडेरा उत्तम समझ दे हन एहे अपने देश दी एक एक गज था ले अपना लहू पाणी दी तरह वगादें दे सन पर जद असी खाल से दा इना नुफते करके इना पर सफल हकूमत करन दा टंग राजा ते परजा दा आपस विच पाईयां जेहा वरताव जनता दे मुखियां नू लखा रुपे दियां खुल दली नाल बक्षियां जगीरां ते अमाजब आदी दे रिकार्ड वाचते हां था खाल से दी दूर दरिश्टी ते खुल दली दा सिक्का आप मुहारे मना पर उकर जानदा है सन 1884 दे अरंब हुंदियां ही शिरे पंजाब ने अपने नामी सरदारां दी सलानाल पिशावर पर चड़ाई दियां तियारियां अरंब दतियां सन जद सब प्रबंद ठीक हो गया ता महराजा साहिब ने इस मुहमदी कमान अपने बहादर पोते कवर नो नहाल सिंग ते सरदार हरी सिंग नडवे हत सौंपी इना दी सहाइता लई सरदार तना सिंग मलवई सरदार बचन सिंग ठेठर सरदार नदान सिंग पांज हत्था सरदार शाम सिंग अटारी आदी सूर में सने अपो अपनियां फोजां दे कूच करके 26 अपर्याल दी शामनू दर्या अटक सब्त सिंदू दे किनारे जा डेरे लाए अगले दिन इह सारी फौज बेडियां दे पुल दी राहीं दर्या तों पार लंगाई गई पिशावर दे बार्क दे हाकमानू जद खासा फौज दे सरहद वल कूछ दी खबर पुजी ता उना रात दिन दे लगातार यतनाल पिशावर दे बचाओ लई जो कुझ उना तो हो सकिया उना खासा फौज दे टाकरे लई त्यारी कार लई बारा हजार अपनी अफगानी फौज अते इस तों दूना मुलकिया लशकर तुर्थ फुर्थ एकठा करके खासे दा रा चमकनी दी सीध मोर्चे तियार करके रोक लिया इस समय रसाला फौज ने सरदार निदान सिंग दी गवाई विच अते तों खाने आते पैदला ने कवर साहिब ते सरदार हरी सिंग सरदार राम सिंग हसन वाली आदी दी रहनुमाई विच छे मई दी सवेर नू बार्क जई फौज पर हला बोल दता अगों अफगानी तोब खाने ने बड़ी दलेरी नल जवाब दता इस तरह दोपैर तक बड़ी लहू डोल मी लड़ाई होई बहादर अफगाना अपनी कौमी शान नू काइम रखन लई पूरे जोश नाल खाल से दा टाक्रा कीता पर खाल से दा अज दा अथा जोश किसे दे ठलन तों बहार सी अफगानी फौज दे आगू खान महमद ने सरदार नदान सिंग पंज हथे नाल हथों हथ तलवार चला के बड़ी दलेरी दा सबूत दता पर पंज हथे ते दो हथे दा मुकाबला कद तक निब साकदा सी छेकड पंज हथे सरदार दी तेग नाल खान महमद खान सक्त फटड होके डिगन लगा ही सी के उसने एक फेरवी साटनाल सरदार नदान सिंग नूवी फटड कार दता इसे तरह हाजी खान वी सरदार राम सिंग दे हथों फटड होया इस समय इह दो में भादर अफगान आगू अपनिया जानना तो हथ तो के लड़े सां पर सक्त फटड होके मिदान विच्चों पिछे हाट गए इस लड़ाई विच सरदार नदान सिंग पंज हथे दी बीटा दे के कवर साहिब हैरान रह गया हुँजा दफगानी फज दे जिम्मेवार अगू फटड हो गए ता बाकी दे बहुत सारे रनपूमी विच कम आए ता बाकी रिंदी फज दे पैर वी मिदान तो उखड गए कवर नोने हाल सिंग ने इस समय बड़ी निर्पैता नाल अपने नेजे दे कमाल दसे ते कई वैरियां दा सफाया कीता इसे दिन लोड़े पहर नो खाल से दा शेहर पर पूरा कब्जा हो गया विजए खाल से दा बड़ा जोश पर पूर इतिहासक जलुस शेहर विच दाखल होया पिशावर वासियां वल्लों खाल से दा सुआगद बार्क जिया दी करडी हकूमत तों खलासी पांधी खुशी विच पिशावर वासिया ने खाल से नो बड़े सनमान नाल शहर दे वड़े चौंका विच जी आया आख्या अते रात नो शहर दे मुसलमाना हिंदुआ ते सिखा मिल के दीप माला कीती पिशावर दी किलादारी मिलनी पिशावर दे परस्द किले बर कपजा करके खालसे ने इस दा नाम सुमेरगरण रख्या सरदार ने दान सिंग इस इतिहासक केले दा पहला केले दा नियत किता गया इस वड़ी जिम्मेवारी दे आँधे पर सरदार ने दान सिंग पंज हथा 1870 दे अखीर तीक रहा पंज हथा सरदार दा छेकडला कारनामा किला जमरोद, बाड़ा मिचनी, शबकदर, शंकरगड, आधी दे त्यार हो जाननाल काबल दी हकूमत पर पारी खत्रा चागया होड़ो चंगी तरह समझ दे सन के काबल वी बहुत छेती ही मुल्तान, कश्मीर, बन्नू ते पिशावर दी तरह खालसा राजदा एक पाग बाण जाएगा पर चूंकि अमीर दोस्त मुहमद खान दे तान विच बहादरा वाड़ा मानसी उसने बजाए इस दे की इस कबराहट विच टेरी टाबेंदा उस सारे अफगानी मुखिया नो इकठा करके फैसला किता कि उस दिन उडिकन दी था कि खालसा काबल विच आवड़े पला इसे विच है कि उस तो पहला ही अपनी रख्यादा यतन कीता जाए इस फैसले न सार 15 प्रैस सन 1832 ब्याली हजार फौज अते मुल्किया लशकर सने 46 तोपां दे अमीर दोस्त मुहमद खान ने अपने पंजाब उत्तरा दी सौंपनी विच किला जम्रौद ते शंकरगड आदी न जम्रौद पहुंचके जद अफगान मुख्या नू पता लगा कि सदार हरी सिंग नर्वा बिमार पेया है ते खालसे दीवदेरी फौज कवर नौनेहाल सिंग दे विया पर पंजाब गई होई है ता इना दे हौंसले बहुत ही वाद गई इनी दिनी जम्रौद दे किले दा किलादार सदार महा सिंग सी जिस पास केवल 800 पैदल, 200 सवार, 10 गोल अंदाज, 10 वड़ियां तोपां, 12 वड़ियां तोपां, 12 हल्कियां तोपां सां 8 अप्रेल दी सवेर नू जम्रौद दे किले पर वैरी ने वड़ियां तोपां दी गोला बारी नलतावा अरंब दता, अगों किले दा खासावी वड़ चड़ के उत्तर दंदा रहा, दो दिन एहे प्यानक लड़ाई लड़ी जान दी रही, वैरी किले पर कबजा करन विच और सफल रहा, 29 अप्रेल 1822 शाम नू किले दी दवार दा एक पुष्टा तोपां दी मार नल डिग प्यासी, इस दी खबर सरदार हरी सिंग नू पिशावर उस समय पहुँचाई गई, सरदार निदान सिंग जमरोदे मिदान विच, सरदार हरी सिंग रातो रात, सने सरदार निदान सिंग, सरदार मंगल सिंग रामगडिया, ते होर नामी सरदारां ते दस हजार खालसा फौज नाल जमरोदे मिदान विच पहुँच गए, इहे तुफानी कूच एनी तेजी न विच नहीं से बदलेया कि इना गनीम दी फौज पर तावा बोल दता सारा दिन बड़ी लहू डोल मी लड़ाई होई एह गल ती अप्रैस सन अठारा सो ती दी है इस समय जद वैरी नू सर्दार हरी सिंग दे मिदान विच पॉंचन दा पता लाग गया ता उना नू हत्था प अगों शहजादा वी मन्या होया बहादर सी दोमा दिल खोल के शमशेर बाजी दे कमाल दसे छेकर पंज हत्थे सरदार ने ऐसी टिकमी तेग मारी जिस नाल हो सक्त फटड हो गया इस दशा विच हो हो मिदान विच ना ठैर सक्या मुहमद अकबर खान दे फटड हों दी खब जद अफगाना विच खिलर गई ता उना दे पैर मिदान विच्चों उखड गए अते अपनिया अठारा तोपां खासी दी पेटा करके पाज के दरा खैबर अंदर जावडे सरदार नदान सिंग अपने सवारा नाल एना नू अग्गे दबांदा होया दूर तक दरे दे अंदर चला गया अते गनीम नू पारी नुकसान पहुंचाया छेकर जाद सरदार हरी सिंग दा हुकम आपनू वापसी वारे पुजात आप पिछे परते इस समय पांज हथे सरदार दी फते याबी दी खुशी दुख विच बदल गई जदा आपनू पता लगगा कि आप दे गुडे मित्तर ते मिदान जंगा दे साथी सरदार हरी सिंग नर्वा सक्त कायल हो गई हैं आप इत्थों सिद्धे सरदार जिदे दर्शन लई के लिए विच पहुंचे अते नर्वे सरदार दी नडाल दशा देख के हके बके रह गए बस इस संगराम नाल सरदार नदान सिंग पंज हथे दा इन्ना ही सबंद है इस तो अगले हालात आ आशा है पाठका ने मेरे लिखत सरदार हरी सिंग नडवे दे जीवन बिरतांत विच पढ़ लए होने हां चलाना सरदार ने दान सिंग नो असी बड़ा वडपागी समझ दे हां क्योंकि आप अपनी जिंद जानतों वद प्यारे महराजा रंजी सिंग दे विचोडे दे द दुख तों बाच गए पांज हथा सरदार अपनी सरकार दे चलाने तों केवल एक महिना पेला ही इस संसार तों कूच कार गए अते अपना नाम ओन वालियां नसला दियां रगां विच सूरमता दा लहू पा रनलाई अमिट छाड़ गए एहे गल मई 1859 दी है पांज हथे सरदार दे जीवन पर एक नजर पांज हथे सरदार ने अपना सारा जीवन खासा राज दी उसारी पकेयाई ते ब्रदी दी लगन विच लीन होके लंगाया मिदाने जंगा विच कमाल दी बीरता ते निडरता नाल लाड़ दे होए ने अपना सारा सरीर जखमा नाल छाननी करवा लेया सी इत्थों तक कि आप दे सरीर पर ऐसी कोई था नहीं सी जित्थे चार उंगला रखियां जा सकन ते उत्थे फाटदा निशान ना होए गर्ज इना कौमी कुर्बानिया दे कारदियां आपता सारा सरीर फटा नाल परिया पिया सी इहे ऐसा निर पै लड़न वाला जोदा सी के एक रण पूमी विच आपनू चार चार पंच पंच फट लगदे रहे अते इना फटा दे लग्यां वी इहे बीड लड़ाई दे फते हून तक बराबर मिदान विच लाड़दा रिंदा सी इहे फर्ज दे मुकाबले पर अपना अराम जा स्रीर दी रख्या हेट समझदा सी आप बारे इहे गल आम परसिद सी के आप सदा वैरी पर तावा करन समय सापतों अगे हुं दे सन अते पिछे परतन विच सापतों छेकर इस बारे कई लिखता अते बरदा दे बियान मिले हन पर थाँ दी तंगी दे कारन विस्थार तोसन कोच कर दे हाँ जिस वर्याम जोदे दिया कौमी कुर्बानिया इनने उच्चे पाई दिया होन उस पर मौजूदा कौम ते और वालिया नसला जिनना फखर करन उनना ही कट है आप पिछे पड़ आए हो की पंज हथे सरदार दा नुशेरे दी रन पूमीदा कारनामा जिते आपने कले हथ पंज जोशीले गाजिया नुखेत रखके उना तो पंजे तलवारा खो लिया सन इस समे शेरे पंजाब दा मन आप दे इस असदारन कर्तव नुदेखके जोश विच उच्छल पेया अते इसे खुशी विच सरकार ने आपनो पंज हथे दा मान योग खताब बक्षिया सी कौम दी ओहो मान योग शक्षियत सी जिस दा नाम सदाले मान नाल लेया जावेगा वर्याम रामगडिये सरदार जोद सिंग रामगडिया शब्द रामगडिये दा वेर्वा शब्द रामगडिया दे पड़न जा सुनन नाल ही तिहास दे प्रेमिया दी आखा सामने इका एक पंथ दी किशांदार जथे बंदी दा सुनेरी समा आखलोंदा है खासे दे इस सनमान योग पाग विच 18,000 सिरलत जवान सान इना जवाना दी अगवाई ले बहादर अगू सान जो खास गुणा दे माल कमने जान दे सान इना दे 360 किले वर्ज दे दंद में पंथ दी प्रप्ता दे लखाएक सान इना विच वड़ी वड़े आई एह सी के एहे अपनिया संसारक लोडा पूरिया करन लेई किसे दे मुथाज नहीं सान इहे किले फसीला ते दंद में अपनी हथी उसार लें दे सान समू शश्टर तोक तो लेके कोडे दे नाल तक आप तियार कार दे सान नदी नालेया तो पार होन लेई पुलते बेडे बेडिया बनोना इना दा सदारन करतव सी जंगी समान एक था तो दुजी था पहुंचों लेई गडे रेडू अते खेती बाडी तो वद उपज प्रापत करन लेई लोडिन दे सान्द त्यार करने इना लेई मामूली काम सी मुक्दी गल एहे कि एहे मेदान जंग विच तेगा मारन दे नाल नाल इंजीनरी ते दस्त कारी दे हुनर विच वी अपना नमुना आपसा गुरु रामदास जीदा प्यार इना उपपर लिखे गुणा तो छुट इना विच एक होर वादा सी जिस दी होंद ने इना दा नाम सदा लई अमिट काब दता सी ओहो शिरी गुरु रामदास जीदा था प्यार जो इना दे रोम रोम ते तनमन विच वासरेहा सी इथे तक कि एह संसार पर कोई वस्थ अपनी नहीं समझाण दे एह सब कुज गुरु रामदास जीदी दात मांदे सान अते उह सब कुज अपने नाम नाल जोड़न दी था गुरु नामदास जी दे नाम पर समर्पन करन विच लोक पर लोक दी खुशी ते मान समझ दे सा इन अपने किले दा नाम गुरु रामदास जी दे नाम पर रामगड रख्या अते अपनी मिसल दा नाम रामगडिया मिसल चुनिया गुरु नगरी दी राखी लई वड़ियां काला काल के फसील त्यार कीती ता इस दा नाम राम रोणी अते अपने अमुक लंगर दा नाम राम रोटी तर्या इसे तरह अपनिया टालिया हुईया तोपां ते बंदुकां दा ना राम जंगे ते राम बान ते अपने खजाने दा नाम राम रास रख्या सी इननु जेडी चीज भी चंगी लागदी सी ओनु गुरु राम दास जी दे नाम ना जोड़ दिन दे सान इहे इना दी सिखी सिदक दे अगाद प्यारदन मुना है इस जथे बंदी दा बानी सरदार जसा सिंग दे पिता सरदार पगवान सिंग ने विदेशियां दे जुलमतों अपने देश वासियां नु बचान ते उना दी सहायता लई सोजवान अपने नाल ऐसे जोड़ लई जिना दा दुख सांजा सी इस तरह इहे पांथ अते देश दी सेवा कारदियां सम्मत 1797 बिक्रमी विच नादर्शादे टाकरे पर लाड़दा होया अपने देश पर अपावार गया सरदार जसा सिंग अधिना बेग नाल राजसी मेल जकरिया खान सुबा लहौर सन स्तारा सो पंताली इश्वी विच तर्ती दा पार होडा कार गया हुन दीना बेग खान नू जिलंदर विच अपनी शक्ती वदान दा सुनेरी समा मिलिया एहे बड़ा सियाना राज नितक हुकमरान सी इह चंगी तरह जानदा सी के मेरी कमान तद ही चड़ी रह सकेगी जद खाल से नाल मेरा किसे तरह मेल हो जाए इदर खाल सा वी समेदिया राजसी चाला विच पूरन परबीन सी ओह वी चौनदा सी के लोड विच फाथे पई हाकम नाल मेल कार लैन विच पला ही पला है अपने स्वैसत कार नो मुखरा के जित्थो तक मिला अपने बौन विच किसे तरह हान नही इस तरह दोमा तेरा दी इच्छा नुसार कई गलना दा मू सामने फैसला करन लई खासे वलनो सरदार जसा सिंग रामगडिये नो विचोला थापके नवाब अदीना बेख खान पास शर्ता तै करन ले जिलंदर पे जिया गया इस अत जिम्मेवारी दे कामनो सरदार जसा सिंग ने ऐसी सुचजता नाल सिरे चाड़ेया कि अदीना बेख खान आप दी सियानपते नीती पर इबोल चाल दे टांगनो सुन के हैरान रह गया नवाब पर आप दी सुगर्ता दा इनना पर बाब पेया कि उसने सरदार जसा सिंग नो आख्या कि जे आप सने सवारा दे असाड़ेनाल मिलके रहना चाहो ता आप नो आप दी च्छा नुसार जगीर दती जाएगी सरदार जसा सिंग ने इस बारे पांथ तो परवानगी प्रापत करन लेई नवाब तो मौलत मंगी अते आके पांथ दे मुखियां दे सामने एहे मामला रखिया पंथक आगुआ ने जद इस गाल नो दूर दृष्टी ना विचारेया ता इस विच पांथ लई सब तरा लाब दसेया पहला लाब ता परथक एहे सी के निजाम जिलंदर नाल मेल हो जान नाल खालसे पर हो रहिया सक्तियां कुझ समे लेई रुक जान गिया दुज्या इस समे तो लाब उठा के खालसे नो वदन फुलंदा खासा समा मिल जावेगा तीज्या हाकम दे दरबार विच अपने आदमी दे रैन दे कारण वैरिया दिया चालना ते सोचा दा पता लागदा रहेगा ते उना तो बच बचावदा परबंद खासा समे सिर कारलिया गरेगा इस तो छुट लोड पैन पर पंथ जद ज़रूरी समझेगा कि हकूमत नाल होर मेल नहीं रखना ता उसे दिन ही इह सबंद उना नालों तोड लिया जाएगा सो प्रोक्त विचार अनसार सदा जिसा सिंग नू पंथ वल्लों नवाब अधिना बेग पास रहन दी परवानगी मिल गई ते उह सने अपने सवारां दे खान पास रह पेया इस पर नवाब ने आपनू चोखी जगीर दुआबे विच देदती इह सलसला कोई तिन को साल निबदा रहा अधिना बेग दी नियत विच फर्क सन 1788 दे अक्तूबर विच पंथक आगुआनू अधिना बेग दी निगाह खासे वाल कुछ विंगी दसी इस पर राम रोणी दे खासे वलनू सर्दाब जसा सिंग नू हुकम नमा पुझा कि आप दुआबे दे नवाब नाड अग्गे नू मेल ना रखो खासे दी इस इच्छा नुसार आपने उसे दिन ही नवाब दीना बेग नालो अपना सबंध तोड लिया अते सने अपने जवाना दे अमरिसर पहुंच के अपने वीरा नाड मिल गए इथे खासे दी मोडे नाल मोडा जोड के वैरियां दे टाकरे ली राण विच उतर पाई सरदाव जसा सिंग दे इस पंथक प्यार नु देखके सरबत खासे वल्लों वड़ी पर संता परगट कीती गई दुख वंडाव जसा सिंग सन 1780 इश्वी विच एक अत दुखी ब्रामन हाजर होया अते फुट फुट के रोंदे होय ने फर्याद कीती के हाकम हिसार ने उस दी कन्या तक के नाल आपने कार पा लई है ओहो दुखी कई राजपूतना ते मरहटे अगुआ दे दुआरे अपनी एहे दुखी परी फरयाद सुना चुका है पर उस अत्थिती दी बाग किसे नहीं फड़ी हुन ओहो साब पासिया तो नरास होके आप दे दुआरे आया है तरसवान सदार जसा सिंग ने दर्द ब्रामन दी चीक पुकार सुनके अपने बहादर सवारा नों हुकम दे दता कि खालसा जी पहला इस दुखीये दा दुख काटके मुड कोई होर काम करांगे सो उसी समय हाकम हिसार पर हला बोल के जर्वाने दा कोट ते कारके इरलिया अते ऐसे कहर दी करास तेग चलाई के वैरी लई हेठली उपर ले आंदी इस संग्राम विच पापी हाकम ज्योंदा फारलिया गया अते इस तरह दे जर्वाने या लेई जेहो जेही सिख्या दाएक सजा सोव दी है दती गए इस दे हरम विच उ ब्रामन दी कन्या नू कड ले आ दा ते जालम दे के ले नू दिल खोल के लुटेया तां जो अगए नो होर हत्यारया नू इस नमुने तों सिख्या मिले इस तरह ही कन्या सुब्रामन दे हथ सौंपते हुए सदार जसा सिंग ने पांज हजार रुपे अपने पासों एहे कैके कन्या दे नाल दता की तियानू खाली हथ करो नहीं तोरी दा सदार जसा सिंग दा इस निशकाम उपकार दे कारन सारे देश विच पारी जासों लगा आते आप दा नाम बंदी छोड़ परसिद होया जीवन दा महान कार नामा सदार जसा सिंग दियां फते याबियां दा हद बनना हुन पंजाब तों बाहर दिल्ली दियां कंदा तक खिलर गया सी सन 1782 विच आप सने खाल सा दाल दे चंदोसी ते मेरिठ नू सोद दे होय दल्ली पर जा पै अगोराईता नीदी रखेक फोज ने बड़ा करड़ा टाकरा कीता पर आप साब नू लितार दे होय मलका गांजते सबजी मंडी दी सफलता दे बाद सिदे मुगल पुरे नू जाके रिया दिल्ली पर सफलतावा दिल्ली दे वसनीका पर खाल से दा ऐसा दबदबा चाया की ओहो इसकबराट विच पाजपाज के के लिए विच जावड़े इथे दिल खोल के मुगला दा महला सोद्या गया जिस विच अनिकां दे पीडियां दे तोने तोते गए सेंकडे गाजी कोडे बेगंत हत्यार अतुल सोना चांदी समेट दे होए बिना किसे लम्मे खून खराबे दे अपने मिथे होए फैसले अनुसार मुड मेरथ आ गए खाल से दी इस फते दी सदा काइम रेंड वाली यादगार एह सी के आपने दिली दे किले विच चार वड़ियां तोपां खिचवा आके आपने नाल लै आंदियां नजव खान हाकम मेरथ ने अगे दास हजार रुपेया सालाना खाल से नू नज़राना देना लिख दता ते इस मसा किते आपनी खलासी करवाई मुक्दिगल एह है कि सर्दार जसा सिंग ऐसा परतापी जोदा सी के आप जिद्दर कोड़े दियां वांगा उठांदे सन सफलता आप दे चर्न चुम्दी हुंदी सी इस तरह आप अपने सफल जीवन दे असी साल बिताके विसाख सम्मत 1860 बिकरमी मताबक अपरेल सन 1803 विच संसार यात्रा संपूरन कार गए इथे था दी कमी दे कारण असी आप दे इस तरह दे अनेक कारणा में बेवस चाड़ दे हां सर्दार जसा सिंग दी संतान आप दे दोमें पुत्तर सर्दार जोज सिंग ते सर्दार वीर सिंग बौते गुणा विच आपने मानियोग सूर में पिता जहे सां सर्दार जोज सिंग ते शेरिपंजाब महराजर रंजी सिंग बारे देशी ते बिदेशी विदवान इस नुक्ते पर सैमत हन कि उना जेहा जन पार्खु शक्ती दा माल्क कोई टावा ही संसार पर मिलेगा सरकार ने सरदार जोज सिंग रामगडिये दे वरियामता दे कारनामया बारे बहुत कुझ सुनिया सी सन 1893 जद की खासा राज दी इहे महान इमारत अजे नीहा विच्चो निकली ही सी इसनु मजबूत बनाया अते सरख्यत बनाऊन लई सरदार जोज सिंग वर्गे कई जोदियां दी सहायता ते कुर्बानियां दी लोड सी जो शेरे पंजाब ने इस बारे शिरी बाबा साहिब सिंग जी नू सदा लई अपने विचार दसे शिरी बाबा जी ता इस तरह मिलाप करोन दे दिलों चावान रही दे सान बाबा जी आप उसे वक्त गए अते सरदार जोज सिंग नू अपने नाल महराजा साहिब पास ले आए अगो महराजा साहिब इने प्यार नाल मिले कि बहादर सरदार जोज सिंग दा मन सरकार ने सदा लई अपनी मुठ विच कार ले इस दे परंथ असी देखते हां कि रामगडिये सरदार दी उहो तलवार जेडी अपने जाती लाब लई चाल दी सी अग्गे नू सांजे खासा राज दी उसारी ते ब्रदी लई चलन लग पई बीटा दसन दा पहला मौका सरदार जोज सिंग ने महराजा साहिब नो अपनी बीटा दे जोहर पहली वार सन अठारा सो सात विच कसूर दी वडी लड़ाई समें दस से जडी बहादर कसूरिये पठाना कुतब दिन खान आदी नाल लड़ी गई सी इस संग्राम विच आप अपने 2004 जवाना नाल शामल होए इस समें आपने ओहो तेग वाही के शेरे पंजाब देख के वाहवा कार उठे आप दी निर्पैता अते सूरमता पर महराजा साहिब इन्ने परसन होए कि आप नू सितकार वज्जों पच्ची हजार रुपे दी आमदनी दी जागीर इलाका को मन विच दती सरदार जोज सिंग जित्थे मिदाने जांगदा निर्डर जोदा सी उत्थे मानदावी बड़ा साफ चित परसिद सी जिसता सबूत ए है कि आपने डठा कि शेरे पंजाब आप नाल मनो चितों प्यार कार देहन ता आप सरकार नाल ऐसे कुल मिल गए कि कदुज्जे दे डि कार्ड खोजियां तो पता लगदा है कि खासा राज देवादे लेई सन अठारा सो तिन तों अठारा सो सोड़ा इसवी तक जिनने संगराम लड़े गए इना सारेयां विच्छ सरदार जोज सिंग ने वद चड़ के हिसा ले आप सन अठारा सो सोड़ा विच कुछ दन बमा रहे के इस संसार्तों कूच कार गए आप दे चलाने दा शेरी पंजाब दे मान पर बड़ा डूंगा प्रबाव पया सो आज असी इह किताब पन्ना नंबर ब्यासी तक ही बढ़ांगे तानवाद जी वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फति